असलाम लेकॉम कैसे है सारे मेरे अच्छे च्छे पियरे पियरे विव्यूर्स और जो बगए सब्सक्राइब किये देख रहे हैं वो भी कैसे हैं सब अच्छे हैं, खेर हैं, खेरियत हैं अच्छा वे आज जटबड बन रहे हैं कौफते क्योंकि बच्चों ने अचाना कोफते की फर्माईश कर दी है तो मैं कोफते बनाने लगी हूँ और यह लेगे यह मैंने प्याज, हराधनिया और हरी मिरच मेरे पास यह आदा किलो की करीब कीमा है प्याज, हराधनिया, हरी मिरच जो है वो जल्दी से मैंने इसके अंदर डाल है अब इसके उपर मैंने डाल दी यह एक चमच के करीब लाल मिर्च लाल मिर्च के बाइद आपने डालना है वही मैं तो आइबॉल करती हूँ जीरा पाउडर सिंपल खाने जो होते हैं वह इनी चार-पांच मसालों से बनते हैं और इतने मज़दार बनते हैं यह मैं धन्या पाउडर डाल रही हूं कि आपको मज़ा आ जाता है लाइफ का लाइफ का मज़ा लाइफ का फिर एक जल्दी से आपने इसके अंदर अंडा डाला ठीक है मैं इ आपने इसके एक चमच सूजी सूजी मैं असलिये डालती हूं कि कुछ लोग जो है वो कौफ्ते ना तूटने के लिये और नरम होने के लिए जो है वो उसके अंदर मिलाते हैं गीली वाली ब्रेड जो मैं जो हूं सूजी मिलाती हूं अब इन सारी चीजों को अप अपसे से यह देखें अब मैं इसको अच्छे से जो है वो मिक्स करने हूं हाथ से ही मिक्स कीजिए ताके ज़रा चमच उमच इस समाल करने की ज़रूरत नहीं है अच्छे से इसको बिल्कुल मिक्स करें और कमस कम इसे आपने एक घंटे के लिए मिला के जो है वो साइट पे रख दिना ह अगर आप एक घंटे-एक घंटे में मेरी तरह बना रहे हैं तो बस एक घंटे के लिए आप इसको ढख के जो है वो बाहर रख पे अच्छा अब हम इसमें जब यह मिक्सिंग इस तरह हो गई है मैंने अच्छे से सब मिक्स कर लिया है अब मैं अपने टेस्ट के हिसाब से मिक्स कर लेंगे यही यह मिक्स कर दिया है मैंसे एक घंटे के लिए बाहर रख रहा हु ए जिए मसाला एक घंटे के रिपार रिख रहे हैं इसके बाप बॉल्स बना लिए हैं कोफते यानि कोफते बना लिए ठीक है अब हम आगे बताते ही क्या करना है अच्छा अब ये मैंने तेल गरम करके इसमें हरी मिरच और प्याज जो है वो डाल दी है कोफतों का मसाला तयार कर रही हूं मैं इसी में आप इसके साथ 4-5 लॉंग और बड़ी लाइची डालें और थोड़ा सा जो रहा है वो काली मिरच डालें चार शे काली मिरचे डाल दीजिए और प्यास को भूनने तक बनाएं साथ ही मैं इसकी ग्रेवी तयार करने के लिए जो है वो दही आप देखने के ग्रेवी में क्या-क्या डलेगा दही कोई एक प्याली के करीब मैं निकाल रही हूं इतना दही है और उसके साथ जो है वो इसके अंदर मैंने टोमैटो का पेस्ट डाल दिया है आप अपने हिसाब से डाले है आदा किलो के करीब में जितना डलता है अच्छी ग्रेवी बनने के लिए यह मैं इसके अंदर डाल रही हूं साथ ही मैं इसके अंदर थोड़े मसाले भी डाल दूँगी यह मैंने इसके अंदर जो है वो नाल मिरच डाली है थोड़ा समेस में हल्दी डालूंगी तालन के हिसाब से जितना आपको बनाना है आप उसाब से डालने और यह कोरियंडर पाउडर इसके अंदर जाएगा जीरा पाउडर जाएगा वही जो हमारे घर के नॉर्मल रोज के म के मासालें हैं यह मतलब यह है अब को रीस के अपनुखं़ जय धना है जो सव 똑같व बनाइता जाए कोई खास मसालें तो यह चला जालाएं तो ढशाते हैं मेरे कोफार्ड़ यह रही है क्योंके स्सक्यों कि अप्यों आप शील अधरक लसन का पेस्ट जिस सब चीजे मैंने मिला कर जो है वह प्याद में डाल लिया है तो थोड़ा सा ब्राउं करें आप इस इतनी ब्राउं बस जले में लेखना डाक ब्राउं हो तके उससे जो है वह आपकी जो ग्रेडी है वह बहुत अच्छी बनेगी ये बच्चा वो म साला मैंने थोड़ा पानी के साथ जो बच गया था दाल दिया है और अब हमने इसको अच्छे से जो है वो गुनना है ताकि ये एक ग्रेवी के शेप में आ जाए अब या आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा जो है वो सालन अच्छे से बुन गया है बुनने के बाद ह हम इसके अंदर जो है वो आँच थोड़ी सी हलकी करके मीडियम आँच ना तेज ना ज्यादा हम इसके अंदर हमारे जो कोफते हैं वो डालेंगे जादे तर लोग वैसे इसके अंदर पानी डालके फिर भी कोफतों को डालते हैं लेकिन मैं जिस तरह बनाती हूं उस तरह मै आपको बता रही हूँ अब इसमें हलके हलके से आप ये सारे कोफ्ते जो है वो ट्रांसपर कर दीजिए बिल्कुल हलकी आँच हलकी सी करके और कोफ्तों को बिल्कुल अभी छेड़ना नहीं है थोड़ी देर तक मसाला जले नहीं आपका देखें अब मैंने इसके अंदर सारे कोफ्ते डाल दी है और इनको इस तरह करके मैं हिलाओंगी ताके कोफ्ते टूटे नहीं और जो नीचे से थोड़े से पक जाते हैं वो जो है वो उपर की तरफ आ गए और ये देखें सिर्फ रोल करना है हलके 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 से जब तक के कोफ़ता चारों तरफ से पकना जाए हम इसके अंदर पानी नहीं डालेंगे क्योंकि हमने इसके अंदर थोड़ा पानी डालना है ताके कोफ़ता तूटेगा नहीं इस वैसे तो उने अंडा डाला है, सूजी अंडा डाली है तो तूटने का सवाल नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ लोगों के तूट जाते हैं, तो आप सबर से काम लें अब यह आप लोग देख सकते हैं कि यह सारा जो है वो अच्छे से जो है वो यह देखे मैंने इसको सिर्फ अभी तक चमश्नी लगाया है, इसे हिला हिला कर बनाया है, अब इसके अंदर मैं पानी डाल रही हूं, जितना पानी आपको चाहिए साइड पर से अराम से डालें, बहुत सॉफ्ट आपके बनते हैं यह, यह बस मुझे इतना शूर बाइस मुचाहिए, तो यह थोड़ा सा भी मैं इसको अपने के लिए भी रखूँगी, इसी तरह से इसको हिलाएं, आप ना लगाएं, यह देखें, अब इससे आपने ढखक कर इंतजार करें, बनने का, यह देखें, मैंने इसको पर अब हराधनिया भी डाल दिया है, यह बिलकुल बन कर तयार हैं, बस दस मिनट, और इनको मैं हलकी आँच पर रखूँगी, साथ में मैं अब डाल रही हूँ गरम मसाला, क्योंकि उसके बगार तो यह अच्छा लगने ही नहीं वाला है, और यह बहुत ही खस्ता बहुत मज़ेदार इस सब रेसिपी से बनाएं, आप देखें कितने खस्ता और मज़ेदार यह बनेंगे, तो अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक करें, सबस्क्राइब करें, शेयर करें, ताकि मेरा भी कुछ फाइदा हो अगली वीडियो तक के लिए, आपेज